तो साथियों नमस्कार। तो गाइज सबसे पहले आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ही इजी है, आप यहाँ पर देखकर समझ सकते हैं। तो यहाँ पर आज का जो टॉपिक है हमारा प्राणियों में पोषण। जी हाँ गाइज, आप सही समझे, हमारा जो चैप्टर का नाम है प्राणियों में पोषण। यह आज के इस video में मैं आपको यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने लिख रखा है चैप्टर आज समाप्त हो जाएगा। जी हाँ गाइज, हमारा जो चैप्टर होगा ना आज समाप्त हो जाएगा। और गाइज सबसे पहले तो मैं आपको यह बता देता हूँ कि यहाँ पर class 7th का है, यानी हमारा जो क्लास 7 का जो हमारा विषय है यही है आपका। और इसके बाद यहाँ पर जो भी मैं बताऊँगा वो आपको NCERT solution से आपको बताऊँगा। तो ये सब थी छोटी मोटी जानकारियाँ। बट यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको यह सबसे पहले क्लियर कर देता हूँ कि अगर आपको इस video में कुछ भी नहीं आता है समझ, तो यार video के नीचे ना कुछ भी लिख कर चले जाना। जी हाँ गाइज, जो मैं यहाँ पर आपके सामने शेयर करूँगा, अगर आपको ज़रा सा भी समझ ना आएगी तो आप video के नीचे कुछ भी लिख देना यार, ठीक है। और हाँ गाइज, समझना और ना समझना सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है, ठीक है। तो चलिए समझते हैं कि आज का इस टॉपिक में हम किस किस चीज़ों को यहाँ पर जानकारियाँ लेने वाले हैं। और यहाँ पर मैं आपको पीडीएफ यानी कह सकते हैं नोट्स भी यहाँ पर दूंगा। अगर आप video में बाय the way नहीं लिख पाते हैं तो मैं आपको यहाँ पर नोट्स दूंगा और आप यहाँ पर इजीली लिख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए, तो गाइस यहाँ पर आज का जो हमारा सबसे पहला और मेन खास टॉपिक है वह है पोषक तत्व। गाइज ये हमें बतानी नहीं थी, बट यहाँ पर मैंने सोचा कि video में जब आएंगे ये सब चीज़ें तो आपको थोड़ा बहुत वहाँ पर दिक्कत होगी, तो आपको वहाँ पर दिक्कत नहीं करनी है, ठीक है। तो गाइज हमारा बताने का मकसद यह है कि आखिर यह पोषक तत्व होता क्या है। तो गाइज जैसा कि आप सबको पता है कि हमारे भोजन में जो उपस्थित होते हैं वे आपको होते हैं कार्बोहाइड्रेट। आप इजीली अगर आप देखेंगे तो आपको बहुत ही आसानी से यहाँ पर मिल जाएगा कि यार लिखा क्या हुआ है कि कार्बोहाइड्रेट, और यहाँ पर मैं ना एक ब्रैकेट में बंद करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कार्बोहाइड्रेट, और इसके बाद प्रोटीन, और इसके बाद आप देखेंगे तो वसा, और साथियों विटामिन, और इसके बाद है एवं खनिज लवण। तो साथ ही यहाँ पर ये सब जितने भी हैं, ये सब यहाँ पर जितने भी हैं, ये सब आपको क्या है, यही सब आपको है पोषक तत्व। तो गाइस यहाँ पर जो मैं बताया क्या आपको आया, तो यहाँ पर मैं आपको यह क्लियर कर रहा हूँ कि अगर आपको आगे की video में, ठीक है, जैसे मैं आगे बताऊंगा, अगर आपको ये ये चीज़ अगर वहाँ पर आपको दिखेंगे तो आपको वहाँ पर घबरानी नहीं है, आप सही जगह पर आए हैं और सही टाइम पर आए हैं। तो चलिए अब देखते हैं आगे की बातें, ठीक है। तो आप यहाँ पर video को रोक ली रोक लीजिए और वहाँ पर नोट्स लिख लीजिए, ठीक है। तो चलिए, तो सबसे पहले तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने लिख रखा है प्राणी, और जरा सा मैं यहाँ पर अगर फास्ट भी बोलूँगा तो आप यार समझने का प्रयास करना, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिएगा तो आपको बहुत ही आसानी से देखने को मिल जाएगा कि यार गाय, भैंस, ऊंट, मनुष्य तथा अन्य जीव, ये सब आपको क्या है जी गाइस, यही सब तो है आपके प्राणी। जी हाँ, आपको तो गाय पता ही है, भैंस पता ही है, ऊंट पता ही है, मनुष्य पता ही है तथा अन्य जीव जिसमें कुछ न कुछ जान हो। यहाँ पर हम पौधों के बारे में बात नहीं कर रहे हैं गाइस, यहाँ पर हमारा जो चैप्टर का नाम है प्राणियों में पोषण। पौधों में पोषण हमने देख लिया है, पिछली चैप्टर को मैंने देख बता रखा है। अगर आप उसको नहीं देखे हैं तो यार video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से देख लीजिएगा, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आपको मैं यहाँ पर ये सब जो दिखा रहा हूँ, गाय, भैंस, ऊंट, मनुष्य तथा अन्य जीव छोटे बड़े, वे सब आपको क्या है, वे सब आपको प्राणी है। यहाँ पर बस आपको ये ख्याल रखनी है कि हाँ मैं पेड़ पौधों की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो प्राणी तो आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो प्राणी तो आपको बहुत ही आसानी से समझ आ गई होगी। तो चलिए अब हम समझते हैं प्राणी के बाद अगला जो टॉपिक है हमारा वह आता है पोषण। तो अब हम समझते हैं पोषण। पोषण क्या है, पोषण किसे कहते हैं, पोषण से आप क्या समझते हैं, पोषण का मतलब क्या होता है, पोषण का परिभाषा। गाइज सब कुछ का मतलब सब एक ही होता है, जो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा वही लिखना है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर आप देखेंगे तो आपका जो परिभाषा है इजीली मिल जाएगा यहाँ पर आसानी से। तो लिख लिखा क्या हुआ है कि साधारण से अगर हम कहें ना गाइज, तो खाने की क्रिया को हम क्या कहेंगे, जी हाँ गाइज हम पोषण कहेंगे। कहने का मतलब यह है हम जो खाते हैं तो वही खाने की कार्य को, खाने जो खाते हैं हम वही खाने की क्रिया को हम क्या कहेंगे, हम पोषण कहेंगे। एक्चुअल में आपको होता क्या है, यानी वास्तव में आपको होता क्या है, अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वांगीकरण, जिसको और भी नाम से कह सकते हैं परिपाचन, और इसके बाद कह सकते हैं निष्कासन, जिसको हम और भी नाम से कहें तो कहते हैं उत्सर्जन। तो ये सब होना ज़रूरी है, तब हम जानेंगे कि ये आपको पोषण, जैसे कहने का मतलब खा, खाना तो हर जीव खाता है, पर इन जीवों में आपको अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण ये सब होना अवश्य है, तब हम जानेंगे कि यह आपको क्या कहलाता है, पोषण कहलाता है। तो क्या आपको यहाँ पर पोषण जो मैं यहाँ पर शेयर किया, क्या आपको समझ में आई, पोषण आपको समझ आई कि नहीं आई? अब आपको मन में ये डाउट आ रहा होगा यार अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वांगीकरण, निष्कासन तथा उत्सर्जन ये क्या है। तो चलिए ना यार इसको ही समझते हैं पहले नंबर कि यह आखिर है क्या, ठीक है। तो चलिए अब हम इजीली यहाँ पर मैंने यार समझा रखा है, जो कि आप समझेंगे ना यार तो बहुत ही आसानी से समझ जाएंगे। ज़रा सा इसको साइज और भी छोटा करते हैं जैसे कि आप यहाँ पर बहुत ही बारीकी से समझ सकें।
तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिख रखा है अंतर्ग्रहण। तो अंतर्ग्रहण कहने का मतलब होता है कि मुंह के अंदर जाना खाना। जी हाँ, खाना को मुंह के अंदर जाना यार अंतर्ग्रहण कहलाएगा, ठीक है। आपके मुंह में तो अंदर जाता ही है, तो यह आपको क्या है, अंतर्ग्रहण है यार। और इसके बाद आता है पाचन। तो पाचन आप देख सकते हैं भोजन का टूटना। जी हाँ गाइस, आप तो भोजन को खाते हैं तो वो क्या चूर चूर पहले से होता है, कुछ दांतों से चूर चूर होता है। तो यहाँ पर पाचन में होता क्या है, भोजन को पूरा ही पूरा तोड़ दिया जाता है, ठीक है, यानी पीस देना। तो गाइस भोजन को पीस देना क्या कहलाएगा यार, वही तो है आपका पाचन, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अगला जो टॉपिक है वह है अवशोषण। अब यह क्या होता है, तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि टूटे हुए भोजन में से पोषक तत्व खिंचाना। जी हाँ गाइस, खींचना या कह सकते हैं खिंचाना या कह सकते हैं निकालना, ठीक है। तो यार अवशोषण का मतलब यही होता है कि जो भोजन अभी अभी हम पीसें उसी भोजन में से पोषक तत्वों को खींचना। अब पोषक तत्व तो मैंने बता रखा है, जी हाँ गाइस, मैंने पोषक तत्व बता रखा है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा और विटामिन एवं खनिज लवण। तो यही सब तो है आपको पोषक तत्व। तो गाइस यहाँ पर अब तो आपको यह भी बात क्लियर हो गई होगी। अब हम समझते हैं स्वांगीकरण, यानी स्वांगीकरण को और नाम क्या है तो परिपाचन। अब यह होता क्या है, तो जो हम खींचे यहाँ पर, यानी लिखा हुआ है कि खींचे गए पोषक तत्वों को काम में लाना, यानी कहने का मतलब यह कि जो हम वहाँ से भोजन यानी पोषक तत्वों को खींचे, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा और विटामिन एवं खनिज लवण, ये सबको हम जैसे ही वहाँ से खींचे तो हमें आवश्यकता अनुसार काम में लाना, जैसे वृद्धि के लिए हो सकता है, जैसे आपको हर जगह हर तरह की कामें होती है तो उसको काम में लाना, और दौड़ने के लिए, ऊर्जा के लिए, ये आपको काम में लाना गाइस कहलाता है आपको स्वांगीकरण, या इजीली समझे तो परिपाचन, ठीक है। तो अगला जो आता है हमारा वह आता है निष्कासन। क्या आता है, निष्कासन। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो निष्कासन का जो परिभाषा है उसका हिंदी जो एक और होता है वो होता है उत्सर्जन। तो अब यह होता क्या है, अब तो दिमाग पर रखिए हाथ और सोचिए कि यह अब क्या होता है। तो गाइस खाया हुआ भोजन को निकालना। जी गाइस आप सब तो जानते ही हैं कि खाया हुआ भोजन तो हमारा खाते क्या है और निकलता क्या है, तो वही तो होता है यार, खाया हुआ भोजन यानी कह सकते हैं अपशिष्ट भोजन को निकालना उत्सर्जन कहलाता है। क्या आपको उत्सर्जन समझ आई? ऐसे समझो यार कि जब हम खाना खाते हैं तो उसे निकालना पड़ता ही पड़ता है, तो वही निकालना आपको क्या कहलाएगा, जी हाँ यार उत्सर्जन कहलाएगा। क्या यह भी बात आपको समझ आई? आई हो तो यार एक प्यारा सा लाइक, ठीक है। तो चलो यार अब समझते हैं आगे की बातें। हो हो तो समझें।
तो गाइस यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि क्या लिखा हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि एक कोशिकीय जंतु, जैसे बात करें प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ क्या है, एक कोशिकीय जीव है, जैसे आप देख सकते हैं अमीबा। तो अमीबा यह क्या करते हैं कि यह कूटपाद, कूटपाद के द्वारा इसमें जो भोजन होता है ना आपको अंदर होता है। यानी कहने का मतलब यह है कि हमारे जो अमीबा होते हैं वे अपना भोजन, देखिए हम तो यहाँ पर देख लिए कि कौन से जंतु कैसे खाते हैं, पर यहाँ पर हम एक कोशिकीय जीव के बारे में बात करते हैं कि कौन से जीव अब किस तरह से खाते हैं। तो आपको ध्यान देना यह है कि हमारे जो एक कोशिकीय जीव होते हैं, जैसे बात करें प्रोटोजोआ, अमीबा, यह अपना क्या करते हैं, कूटपाद के द्वारा भोजन प्राप्त करते हैं। कूटपाद यह क्या होता है, तो गाइस उनका एक पैर होता है जिसके द्वारा वो अपना भोजन प्राप्त, जिस तरह हमारा हाथ पैर होता है ना यार, उसी प्रकार उनका भी हाथ और पैर होता है, ठीक है। तो क्या आपको यह भी बात क्लियर हुआ? तो अब हम चलिए समझते हैं यहाँ पर लिखा भी क्या हुआ है कि जिसकी अधिकांश जातियाँ, जय गाइस हमारा जो अमीबा होता है उसकी अधिकांश जातियाँ जो होती है ना, वे आपको नदियों, तालाबों अथवा मीठे पानी के झीलों में रहती हैं, यहाँ या कह सकते हैं पोखरा या पानी के गड्ढों आदि में पाई जाती है। हमारा जो अमीबा होता है इसी जगह पर या प्रोटोजोआ हमारा पाई जाती है। थोड़ी सी यार गर्मी लग रही है, थोड़ी सी फैन को हम चालू करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगला जो यहाँ पर जो टॉपिक है मेरा वह है, आप देख सकते हैं मैंने लिख रखा है बहुत ही आसानी से अगर आप समझेंगे तो। तो यहाँ पर आप देखिएगा जरा से इसको और भी बड़ा करते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट में लिखा हुआ है मधुमक्खी जो होती है वे अपना भोजन ना, वे फूलों को मकरंद, मकरंद कहने का मतलब क्या होता है गाइस, यहाँ पर आपको होता है रस, और किस चीज़ का रस, तो आप समझ ही रहे हैं कि जिस चीज़ का रस होगा वही तो वे लोग खाएंगे। तो यार यहाँ पर अगर आप देखोगे तो लिखा हुआ है मधुमक्खी जो होते हैं वे आपको फूलों के रस चूस कर अपना भोजन वहाँ पर प्राप्त करते हैं, ठीक है। तो अगला जो यहाँ पर जो हमारा बात है वह है सर्प। हमारा जो सर्प होते हैं, हमारा जो सांप होते हैं, जैसे एग्जाम्पल ले लेते हैं अजगर। जैसे अजगर यहाँ पर देख सकते हैं मैंने लिख रखा है। तो अजगर क्या करते हैं, तो यार यह अपने मुख, मुख कहने का मतलब होता है अब हमारा मुंह, तो गाइस मुंहों से अपने आहार यानी भोजन को पूरा निगल जाते हैं। जी हाँ, हमारे जो सांप होते हैं, अजगर जो होते हैं, वे भोजन को क्या करते हैं, ये जो हमारे जो सांप जो होते हैं वे क्या करते हैं, भोजन को निगल लेते हैं, ठीक है। जैसे आप समझेंगे तो मेढक को ये सब निगलते हैं, सर्प और भी सारी चीज़ें जिनको ये सब निगलते हैं, ठीक है। तो आगे अगर आप देखेंगे तो आपको दिख क्या रहा है यहाँ पर देखिए। तो अगला है जैसे बात करें पंछी। अब पंछी अपना भोजन कैसे प्राप्त करती है, तो लाइक अगर बात करें जैसे गौरिया, तो गौरिया हमारा क्या है, पंछी है, और यह क्या करती है कि अपनी चोंचों से क्या करती है कि अनाज के दाने अथवा कीड़े मकोड़ों को पकड़कर खाती है। जी हाँ गाइस, अगर आपको पूछ दिया जाए कि पंछी अपना भोजन कैसे ग्रहण करती है, कैसे प्राप्त करती है, कैसे वह खाती है, तो आपको बताना यार उनके जो चोंच होती है ना उसके ज़रिए वे पकड़ पकड़ कर खाती है, वो भी छोटे छोटे चीज़ों को भी, जैसे अनाज के दानों भी कह सकते हैं। तो आपको यहाँ पर यह भी बात क्लियर हो गई होगी। अब हम समझते हैं गिरगिट।
थोड़ी सी यहाँ पर गिरगिट को मैंने लिख रखा है। गिरगिट का जो एक और नाम होता है जिसको कहते हैं टेटेंगा, टेटेंगा जिसको हम कह सकते हैं, और भी नाम है जिसको इस यह क्या करता है अपना भोजन के लिए कि जीवित कीड़ों को क्या करता है ना यार, एक ही झटकों में जीभ से पकड़ कर और अपने मुख के अंदर खींच लेता है। जी हाँ गाइस, हमारा जो गिरगिट होता है वह क्या करता है कि ये आप समझ ही सकते हैं, यहाँ पर लिख मैंने क्या रखा है कि वह किसी भी जीव को, जो जीवित कीड़े होते हैं उनको एक ही झटकों में क्या कर लेता है यार, खींच लेता है, ठीक है। तो यहाँ पर हुआ, यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो इसको हम ज़रा सा ब्रैकेट में करते हैं और आप यहाँ पर लिख लीजिए, ठीक है। और इसके बाद बात आती है चूहा। जी हाँ, यहाँ पर देख सकते हैं चूहा, चूहा होते हैं ना, ये अपने भोजन को यानी भोज्य पदार्थ यानी जो खाने वाले जो पदार्थ होते हैं ना, उनको कुतर कुतर कर वह क्या करते हैं, खाते हैं। जी हाँ गाइज, वे कुतर कुतर कर खाते हैं। ओके, तो यहाँ तक की बात भी आपको समझ आ गई होगी। चलिए अब हम समझ चलते हैं आगे की ओर, और, और आपको video लंबी हो जाएगी तो कोई बात नहीं है, समझना बहुत ज़रूरी है यार, समझे। तो चलिए अब हम चलते हैं आगे की बातें पर। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मैंने लिख रखा है परपोषण विधि, यह आखिर होता क्या। तो गाइस परपोषण विधि आखिर होता क्या, तो अगर आप यहाँ पर समझेंगे तो परिभाषा में बहुत ही आसानी से आपको देखने को मिल जाएगा, आप लिख लीजिएगा कॉपी में। जी हाँ गाइस, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि सभी जंतु, सभी जंतु तो आपको पता है, तो सभी जंतु मानव सहित परपोषी होते हैं। कहने का मतलब है कि यार कोई भी जंतु है तो वह अपना भोजन खुद भी प्राप्त करता है, जैसे पौधों के द्वारा हम लोग क्या करते हैं, पौधों के द्वारा भोजन बनाया गया होता है, जैसे टमाटर फरा, कुछ भी फरा तो हम उसको तोड़कर खा लेते हैं, यानी पौधों के द्वारा बनाया गया भोजन जो खाता हो या दूसरे जंतुओं से भी प्राप्त भोजन को खाता हो, तो यार ऐसे जीव यहाँ पर आपको परपोषण कहलाते हैं। तो यहाँ पर परिभाषा में लिख रखा क्या है कि यार कि सभी जंतु मानव सहित, मानव के साथ ही साथ सभी जीव जंतु जो होते हैं वे क्या होते हैं, परपोषी होते हैं, क्योंकि आप सब जानते हैं कि कोई भी जीव है जो एक दूसरे पर क्या है, निर्भर है, ठीक है। और उनके पोषण यानी पोषण कहने का मतलब खाने की विधि, तो खाने की विधि को ही हम क्या बोलेंगे, परपोषण। कहने का मतलब है कि सभी जीव जंतु क्या है, मानव सहित क्या है, परपोषी है, और उनके पोषण यानी उनके भोजन करने की विधि को ही हम क्या कहेंगे, परपोषण कहेंगे। तो यह भी बात आसानी से आ गई होगी। तो गाइस यहाँ पर अगला जो बात है वह है, देख सकते हैं दो, यहाँ पर दो ठो बातें हैं जो कि आप देख सकते हैं। वो जरी जरा सा यहाँ पर यार ना पेन नहीं चल पा रहा है, तो आप यहाँ पर ना देखने का, ओहो, तो गाइस यहाँ पर मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। लिखा हुआ है कि पाचन जो कोशिका के भीतर होता हो, मैंने तो पाचन बता दिया, भोजन का टूटना। तो गाइस पाचन जो कोशिका के भीतर होता हो उसे हम कहते हैं अंतःकोशिकीय पाचन, ठीक है। और इसके बाद जो अगला है वो है पाचन जो कोशिका के बाहर होता हो, जी हाँ, तो वह कहलाता है बाह्य कोशिकीय पाचन, यानी बाहर होगा तो बाह्य कोशिकीय पाचन और अंदर होगा तो अंतःकोशिकीय पाचन। क्लियर। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें।
ओहो, जरा से यहाँ पर नहीं यार पेन नहीं चल पा रही है। तो यहाँ पर अगर आपने, आप यहाँ पर देखेंगे तो देखिए क्या लिखा हुआ है कि जीव जंतुओं में मानव का पाचन सबसे ज़्यादा सुविकसित होता है। कहने का मतलब है कि जीव जंतु जैसे बहुत सारे गाय बैल हैं तो उनसे सबसे अच्छा हमारा होता है मानव का पाचन तंत्र, जिससे हमारा स्टार्ट होता है मुख से, मुख यानी मुंह, और जिसके बाद आता है ग्रास नली यानी खाने वाली नली, और इसके बाद आता है अमाशय जिसको कहते हैं हम पेट आसानी से, और इसके बाद पेट के बाद आता है हमारा छोटी आंत, यानी अगर इजीली समझे तो छोटी आंतरी, ठीक है, जिसको हम और भी नाम से बुलाते हैं क्षुद्रांत्र। और इसके बाद आता है बड़ी आंत जिसको हम कह सकते हैं बृहदांत्र, यानी बड़ी, इजीली समझे तो बड़ी आंतरी। और इसके बाद आता है मलाशय, मलाशय यानी जहाँ पर मल जमा होता है। और इसके बाद आता है गुदा, गुदा यानी जहाँ से हमारा मल निकलता है। तो गाइस वही यहाँ पर देख सकते हैं गुदा से बनता है, ठीक है। तो यह बात आपको लिख लेना है। और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आगे की जो टॉपिक है वह क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आप देखिएगा, यहाँ पर ज़रा सा पेन नहीं चल पा रही है, थोड़ी सी आप यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं चलाने का प्रयास कर रहा हूँ यार, यहाँ पर समझ ही नहीं पा रहे हैं आप। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, यार पेन चल ही नहीं पा रही है। हाँ ज़रा से यहाँ पर पेन चल रहा है। हाँ अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि लार में एंजाइम, एंजाइम यानी आप देख सकते हैं कि लार में एंजाइम यानी एमाइलेज, एमाइलेज यहाँ पर पाया जाता है। हमारा जो लार होता है उसमें क्या पाया जाता है, एंजाइम पाया जाता है, जो जटिल भोजन को साधारण भोजन में परिवर्तित कर देता है। कहने कहने का मतलब यह कि हमारा जो लार होता है ना, जैसे हम रोटी खाते हैं तो रोटी क्या होता है यार, कठोर होता है यानी जटिल भोजन होता है। तो जैसे उसको ज़्यादा चबाते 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 क्या हमारा वह जो भोजन है क्या वह नॉर्मल हो जाता है, क्या वह नॉर्मल हो जाता है? जी हाँ हो जाता है। तो गाइज वही आपको क्या हमारा नॉर्मल कौन करता है, तो गाइज एंजाइम करता है। तो यह भी बात आपको बहुत ही आसानी से यहाँ पर याद रखनी है। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो यहाँ पर मैंने लिख रखा है, लिखा हुआ है कि दांतों के कार्य संख्या एवं प्रकार। तो यहाँ पर उत्तर में लिखा हुआ है कि फोटो में देखें, जी हाँ फोटो में देखें। तो चलिए अब हम दिखाते हैं फोटो के माध्यम से, और आप यहाँ पर देखने का प्रयास कीजिए। तो ज़रा सा इसको हम कर लेते हैं बड़ा, आप देखिएगा यहाँ आपको आएगा समझ। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे, ओहो, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे, ओहो किधर गई, तो ज़रा सा यह बड़ा नहीं हो पा रहा, लेकिन मैं आपको बड़ा करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो चलिए आपको यह भी यहाँ पर बहुत ही आसानी से दिख रहा होगा। ज़रा सा इसको और भी बड़ा करते हैं। ओ यार छोटे हो रहे ना, हम्म तो गाइस यहाँ पर आप video की क्वालिटी को बढ़ा लीजिएगा। यहाँ पर देखते हैं विभिन्न कार्य। तो गाइस यहाँ पर अगर देखेंगे तो लिखा हुआ है कि दांतों के विभिन्न कार्य। जैसे आप देखिएगा यहाँ पर यहाँ पर क्रम संख्या यानी एक दो तीन चार लिखा हुआ रहेगा और इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है कि पकड़ने तथा काटने वाले दांत। जी हाँ गाइस, पकड़ने तथा काटने वाले दांत को हम क्या हमारे यहाँ पर देख सकते हैं निचला जबड़ा और इसके बाद लिखा है ऊपरी जबड़ा और इसके बाद लिखा हुआ है, ओहो चल क्यों नहीं रही है, हाँ, और इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है दोनों जबड़ों में दांतों की कुल संख्या और इसके बाद है दांतों के प्रकार। तो गाइस अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो पकड़ने तथा काटने वाले दांतों की जो संख्या होती है वो होती है कितनी, ऊपरी यानी निचली जबड़ी में यहाँ में चार होती है और इसके बाद यहाँ पर आपको और इसको पेन की हम हुलिया बदलते हैं। हम्म तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो चार लिखा हुआ है और इसके बाद यहाँ पर भी चार और इसके बाद हमारा कुल पकड़ने तथा काटने वाले दांतों की जो संख्या हो जाएगी वो हो जाएगी आठ, ठीक है। और उसका जो नाम होगा वो होगा कृंतक। जी हाँ गाइज, कृंतक हमारा नाम होगा जो, जो, जो कि यह क्या है, दांत के प्रकार है, ठीक है। तो जरा सा इसको और भी हम चल ही नहीं पा रहे यार, हम करें तो क्या करें। और इसके बाद यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है चीरने एवं फाड़ने वाले दांत। चीरने एवं फाड़ने वाले दांतों की जो संख्या होती है ना, वे आपको होती है ऊपर यानी नीचे दो होती है और ऊपर दो होती है, यानी कितनी होती है टोटल, तो चार होती है। और जिसका नाम होता है रदनक। जी हाँ गाइस, जिसका नाम क्या होता है, रदनक, जिसको हम इंग्लिश में बात करें तो केनाइन, ठीक है। और इसके बाद अगला जो आता है नाम वह आता है चबाने एवं पीसने वाले दांत। तो इनकी जो संख्या होती है वो होती है चार, यानी निचली जबड़ी में चार और ऊपरी जबड़ी में क्या होती है, तो चार होती है। और टोटल अगर बात करें तो आठ होती है। और इसके बाद इसका जो नाम होता है अग्रचवर्णक, जिसको कहते हैं प्रीमोलर्स, ठीक है। तो यह भी बात बहुत ही आसानी से आ गई होगी और आपको यह सब यादें रखनी है, ठीक है। तो कुछ कुछ बातों को यार याद करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो चबाने एवं कुचलने वाले दांत, तो गाइस हमारा जो चबाने एवं कुचलने वाले जो दांतों की जो संख्या होती है ना, निचली जबड़ी में छः होती है और ऊपरी जबड़ी में कितनी होती है, छः होती है। अगर टोटल बात करें तो आपको पता ही है बारह हो जाएगी। और इसका जो नाम होगा वो होगा चवर्णक, जिसको कहते हैं मोलर्स, ठीक है। तो गाइस ये सब थी आपको दांत के प्रकार और दांतों की संख्या आप इजीली यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो जरा सा इसको हम करते हैं क्लियर, या हम इसको लिंक पीडीएफ में दे देंगे, आप वहाँ से लिख लीजिएगा, आपको वैसे भी दिख रहा होगा, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं कि आज का हमारा आगे की जो टॉपिक है वह क्या है। तो जरा से इसको करते हैं साइज को छोटा। अब हम समझते हैं यहाँ पर इजीली देख सकते हैं। तो यहाँ पर अगला जो टॉपिक लिखा हुआ है विषम दंती। यार थोड़ा सा पेन चल क्यों नहीं रहा, तो यहाँ पर लिखा हुआ है विषमदंती। आपको लग रहा होगा कि यार मैं चला नहीं रहा हूँ ना, क्योंकि आपको पता नहीं है, सिग्नल यहाँ पर नहीं मिल पा रहा है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा क्या हुआ है, विषमदंती। अब विषमदंती हम किसको कहेंगे, तो आप यहाँ पर जल्दी से जल्दी देखने का प्रयास कीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पर फास्ट बोल रहा हूँ। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखोगे तो लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है कि ऐसे अलग अलग प्रकार के दांतों वाले प्राणी को हम क्या बोलेंगे, विषमदंती। कहने का मतलब यह है कि प्राणी तो हर तरह के होते हैं, जैसे गाय अलग है, भैंस अलग है, और एक बात करें तो शेर अलग है, मनुष्य अलग है। तो इन सभी को, इन सभी का जो दांत होगा ना अलग अलग होगा। तो अलग अलग होगा तो यानी अलग अलग प्रकार के, तो अलग अलग प्रकार के होगा तो इन सभी प्राणियों को जो दांत होंगे उन सभी प्राणियों के दांतों को ही हम क्या बोलेंगे, वही है आपको क्या, विषमदंती दांत हम उन्हीं को कहेंगे, ठीक है। तो यह भी बात आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी। चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो यहाँ पर आती है अब बहुत ही अच्छा टॉपिक है जो कि आप इजीली देख कर ही समझ जाओगे यार। लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है, हम्म, और भी सर्कल, हाँ। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है दूध दांत, जिसको हम कह सकते हैं दूधिया दांत भी, और इसके बाद है अस्थायी दांत, जिसको हम कह सकते हैं ज़िंदगी भर जो रहता हो, ठीक है। तो इसके बाद यहाँ पर अगर आप परिभाषा देखेंगे तो बहुत ही यार आसानी से मैंने लिख रखा है, आप ऐसे समझोगे ना जो भूलोगे नहीं कभी यार। तो गाइस यहाँ पर आप देखिए कि आपको क्या दिख रहा है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि बचपन में जो दांत, ओहो, बचपन में जो दांत निकलते हैं ना उन्हीं को हम कहते हैं दूध के दांत। जी हाँ, समझ आई। और इसके बाद है इसकी संख्या कितनी होती है, बीस होती है, यानी ऊपर दस और नीचे दस, और इनकी यह आठ वर्ष की आयु तक ये दांत गिर जाते हैं। और इसकी जगह पर जो दांत आते हैं ना, कहने का मतलब पहले आपको ये समझाता हूँ कि हमारा मिल्क टीथ क्या होता है। तो हमारा जो दांत बचपन में निकलता हो, जब जैसे जन्म लेते हैं बच्चे तो दो साल एक साल के बाद आपके जो दांत निकलते हुए आपको दूधिया दांत होते हैं, और उनकी संख्या बीस होती है, ऊपर दस और नीचे दस। और इसके बाद उनकी आठ वर्ष जैसे ही पूर्ण होने लगती है उनके दांत गिरने लगती है। तो गाइस यहाँ पर इनकी जगह पर जो दांत निकलती है ना, तो इनकी जगह पर जो दांत निकलती है उन्हीं दांत को हम क्या बोलते हैं, अस्थाई दांत, जिसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अस्थाई दांत हम उन्हीं को बोलते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं परमानेंट टीथ हम यहाँ पर लिख दिए हैं। और इनकी संख्या कितनी होती है, तो बत्तीस होती है, ठीक है। ऊपरी में सोलह और निचली में सोलह, क्या में, तो जबड़ा में, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं, लिख भी रखा है मैंने, जो ऊपरी जबड़ी में सोलह और निचली में सोलह। और सामान्य अस्थाई दांत स्वस्थ व्यक्ति को ना यार जीवन भर यहाँ पर चलेगा, यानी जीवन भर रहते हैं। और तथा आप देख सकते हैं वृद्धावस्था में प्राय यह गिरने लगते हैं। अगर कोई सामान्य व्यक्ति अगर कुछ ना करे दांतों को, अब कुछ ना करने का मतलब धोएगा भी नहीं, नहीं वैसा नहीं, मतलब एक स्वस्थ व्यक्ति को ना हमारा जो दांत होगा ना यार जीवन भर चलेगा, लेकिन वही जैसे ही धीरे धीरे वो बूढ़ा हो जाएंगे तो उनका भी दांत क्या हो जाएगा, गिरने लगेगा, गिरने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर यह भी बात आपको समझ आ गई होगी।
ठीक है। तो चलो ना यार आगे समझते हैं कि आखिर अब आगे समझने क्या वाले हैं। तो साथ ही यहाँ पर देखना यार लिखा हुआ है द्विदंती, जी हाँ द्विदंती लिखा हुआ है। तो इसका यार परिभाषा देखो, तो द्विदंती का जो परिभाषा है, मनुष्य के जीवन काल में दांत दो बार निकलते हैं, इस अवस्था को ही हम क्या बोलेंगे, द्विदंती। आह, तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बहुत ही आसानी से लिखा हुआ है कि जो मनुष्य होते हैं यार, जन्म तो होता है तो उसमें दांत हमारा कितना बार निकलता है, दो बार, यानी जन्म से लेकर मरने तक के बीच में हमारा जो दांत है वो दो बार निकलता है। तो दो बार निकला, इसलिए हम इसको क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे द्विदंती, यानी द्वि का मतलब दो और दंती का मतलब दांत। तो द्विदंती आपको समझ आ गई होगी। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है दंत क्षय। तो गाइस दंत क्षय का जो परिभाषा है बहुत ही आसान है, आप देखने का प्रयास कीजिए। यहाँ पर लिखा हुआ है कि दांत धीरे धीरे सड़ गलकर किट, यानी आप समझ रहे हैं कीड़ा लगकर यहाँ पर टूटना, गाइस वही कहलाता है आपको दंत क्षय। कहने का मतलब दंत का मतलब दांत और क्षय का मतलब बर्बाद होना, यानी सड़ गलकर टूटना। तो गाइस आपको यहाँ पर यह याद रखनी है कि दांतों को सड़कर टूटना वही आपको कहलाता है दंत क्षय। दंत क्षय, क्षय का मतलब बर्बाद कर देंगे, बर्बाद बर्बाद। तो गाइस यहाँ पर आपको दंत क्षय भी आपको बहुत ही इजीली समझ में आ गई होगी। तो दंत क्षय हम किसको कहेंगे, जैसे आप ऐसा इजीली समझोगे तो यार छोटे बच्चे जो होते हैं ना यार बहुत सारे टॉफियाँ खाते हैं, तो बहुत सारे टॉफियाँ खाते हैं तो उनका जो दांत होता है ना यार सड़ने लगता है, तो यार वही तो है सड़ के टूट गया यार, वही तो है दंत क्षय, ठीक है। तो चलो यार आप समझते हैं आगे की बातें। और हाँ गाइस video पसंद आते हैं तो कर देना यार लाइक, ठीक है। चलो यार यहाँ पर देख सकते हो मैंने यार लिख क्या रखा है, और ज़रा से इसको और भी छोटा करते हैं, तो और इसको ज़रा सा और इतना छोटा, video को यार क्वालिटी बढ़ाना हो सकता है आपको नहीं भी दिखे। तो यहाँ पर मैं यार बड़ा कर रहा हूँ पर बड़ा नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है जीभ, ठीक है। तो जीभ यार जीभ तो सब जानते ही होंगे, यहाँ पर मैंने लिख भी बहुत आसानी से रखा है। आ हा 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 हा, देखिएगा देखिएगा दोस्तों, ओहो आधा पर ही क्या हो गया, सर्कल बन गई। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि जीभ से तो आप खूब परिचित हैं, जी हाँ, तरह तरह के स्वाद का भी मज़ा आप जीभ ही से लेते हैं, इसलिए जीभ के कारण संभव नहीं है। और इसके बाद लिखा हुआ है कि जीभ एक क्या है, मांसल पेशीय अंग है, यानी मांस का बना हुआ यह क्या है, यह हमारा अंग है। इसका अग्रभाग क्या होता है, यानी अग्र यानी आगे का भाग स्वतंत्र होता है, निश्चित होता है और किसी भी दिशा में यह मुड़ सकता है। जी हाँ गाइस, हमारा जो जीभ होता है वह स्वतंत्र होता है और किसी भी दिशा में मुड़ सकता है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है कि जीभ का जो मुख्य कार्य है ना, भोजन को लार से मिलाना और इसके बाद एवं उसे निगलने में सहायता करना। जी हाँ, भोजन को निगलने में भी क्या कर रही है, सहायता करती है, ठीक है। और इसके बाद लिखा हुआ है साथ ही जीभ हमें बोलने में भी मदद करती है। अगर जीभ को आप धर लीजिएगा तो क्या आप बोल पाएंगे? हम जीभ धर कर दिखाते हैं, हेलो दोस्तों, तो देखिए यहाँ पर हमारा जो आवाज़ है चेंज हो गया। तो जीभ धर कर भी हम नहीं बोल सकते क्योंकि जीभ हमें बोलने में भी क्या करती है, सहायता करती है। तो चलिए video को देखते हैं आगे क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ पर अगर आप आगे देखेंगे तो लिखा हुआ है जीभ पर स्वाद कलिकाएं यानी टेस्ट बड्स होती है, जिसे हम विभिन्न प्रकार के स्वाद, इस मतलब जिस यहाँ पर लिखा हुआ है कि जिससे हम विभिन्न प्रकार के स्वाद का पता चलता है। कहने का मतलब यह है कि हमारा जो जीभ होता है ना, उस पर विभिन्न सारे स्वाद कलिकाएं होती हैं। अब यह स्वाद कलिकाएं होती क्या है, तो बहुत ही ईजी है यार। स्वाद कलिकाएं को आप लिख लो यार, मैंने इसमें नहीं लिखा है तो मैं बोल रहा हूँ आप लिख लो यार। स्वाद कलिकाएं हम किसको कहेंगे, तो यहाँ पर स्वाद कलिकाएं किसको कहेंगे, तो बस आपको याद रखना है यार। जीभ पर क्या है, खट्टा मीठा तीता नमकीन, इन्हीं को तो कहते हैं क्या, स्वाद कलिकाएं, ठीक है। लिख लिए कि जीभ पर खट्टा मीठा तीता आपको नमकीन होंगे तो यही तो है आपको स्वाद कलिकाएं, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप चलिए समझते हैं आ, आगे की बातें, और वैसे भी आप चित्र में देखकर समझ सकते हैं कि जीभ के किस भाग में खट्टा है, किस भाग में मीठा है। तो यहाँ पर आप देखिएगा मैंने लिख रखा है क्या, तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे और बहुत सारे यहाँ पर लिखा जा रहा है ना, चलिए यहाँ पर मैं एक ही कलर से दिखाता हूँ कि क्या आपने कभी सोचा है कि भोजन स्वीकार न करे हमारा पेट यानी अमाशय तो क्या होगा। यार हमारा पेट यानी अमाशय अगर भोजन को स्वीकार न करेगा तो यार क्या होगा। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो इजीली मैंने लिख रखा है कि भोजन उल्टी भोजन उल्टी द्वारा बाहर निकाल दिया जाएगा। यानी भोजन हम नहीं, अगर हमारा अमाशय पेट यानी स्वीकार नहीं करेगा तो क्या हम पेट में रख पाएंगे? तो नहीं ना यार, आपको ऐसा ही समझना है, बहुत ही आसान है, बहुत ही ईजी है। भोजन नहीं रखेगा पेट इसलिए हम बाहर फेंक देगा उल्टी के सहायते, ठीक है। तो ये आपको ये याद रखना है। तो ये आपको आसानी से आई कि नहीं आई, अगर पसंद ना आए तो मत खाओ, नहीं तो पेट हमारा बिक देगा, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। चलिए अब हम जान ही लेते हैं कि आखिर यह ना अमाशय होत का है। जी हाँ गाइज, अब समझ ही लेते हैं कि आखिर यह अमाशय होता क्या है। तो ज़रा सा देख लेते हैं टाइम कि कितना मिनट हुआ। तो गाइज हमारा यहाँ पर बत्तीस मिनट यानी तैंतीस मिनट हो चुकी है। और इसके बाद यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि अमाशय का परिभाषा है, और ज़रा से इसको और साइज छोटी करते हैं ना, और छोटी हो जा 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 यार। तो चलिए यहाँ पर मैंने ये छोटा कर लिया है, वीडियो क्वालिटी को बढ़ा लीजिएगा ताकि आपको इजीली देखेगा, देखेगा नहीं दिखेगा, ठीक है। कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मैंने लिख क्या रखा है, बहुत ही इजी से आप समझ सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि मोटी भित्ति वाली थैली नुमा, थैली की जैसी संरचना यानी आकृति होती है। हमारा जो अमाशय होता है वह क्या होता है, थैली की जैसा, जो प्लास्टिक होता है ना उसके जैसा आपको उसकी आकृति यानी संरचना होता है। और इसके बाद यह चपटा यू, जी हाँ चपटा हमारा जो यू होता है उसके जैसा यह होता है, ठीक है। तो इसका आकृति यू आकृति का होता है और यह आहार नाल यानी भोजन की नाल का सबसे चौड़ा भाग है। और यह एक और जो सॉरी यहाँ इसके और एक और क्या होता है, ग्रास नली यानी कह सकते हैं ग्रासिका, कह सकते हैं ग्रसिका यहाँ पर लिखा गया है, ठीक है। तो हमारा जो अमाशय होता है, अमाशय के ऊपर और क्या होता है, ग्रास नली, जी हाँ अमाशय के ऊपर और क्या होता है, ग्रास नली। और इसके बाद है खाद्य पदार्थ यानी कह सकते हैं भोजन, आपको तो पता ही है, प्राप्त करता है। और दूसरी ओर क्या होता है, क्षुद्रांत्र यानी क्षुद्रांत्र यानी छोटी अतरी यानी छोटी आंत यानी आप क्षुद्रांत्र कह सकते हैं, ठीक है। तो अमाशय के नीचे वाली जो क्या होती है, नीचे वाली भाग आपको क्षुद्रांत्र होती है यानी छोटी आंत। अभी आगे हम बात करेंगे, आगे देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है तो अमाशय के अंदर यानी आंतरिक यहाँ लिखा हुआ है, तो अमाशय के आंतरिक सतह जिसे हम कहते हैं श्लेष्मा झिल्ली, जी हाँ अंदर की जो सतह होती है अमाशय के पेट की उसको हम श्लेष्मा झिल्ली कहते हैं। और उसमें होता क्या है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जी हाँ हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा पाचक रस वहाँ से स्रावित होती है, यानी पचाने वाले रस क्या होती है वहाँ से निकलती है और जहाँ वह जमा होती है, सॉरी स्रावित होती है, और इसे हम क्या कहते हैं, जठर रस कहते हैं। जी हाँ क्या कहते हैं हम इसको कहते हैं जठर रस, ठीक है, जठर रस, ठीक है। तो यह भी बात आपको इजीली आ गई होगी। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मैंने लिख रखा है कि श्लेष्मा झिल्ली कहाँ पर होती है, तो अंदर होती है, ठीक है, कहाँ पर, तो अमाशय के अंदर। तो श्लेष्मा झिल्ली अमाशय के आंतरिक सतह को क्या करती है, सुरक्षा प्रदान करती है और स्रावित अम्ल अनेक ऐसे जीवाणुओं को नष्ट करते हैं। जी गाइस हमारे जो <clears throat> श्लेष्मा झिल्ली जो हमारे जैसे ही अंदर को जो अमाशय के अंदर होती है और यह अंदर की सतह को सुरक्षा करती है और स्रावित अम्ल अनेक ऐसे जीवा जीवाणुओं को नष्ट करते हैं जो भोजन समय भोजन खाते समय वहाँ पर पहुँच जाते हैं। तो ये सब काफ़ी बातों को आपको याद रखना है। आप यहाँ पर वीडियो को रोक कर और लिख लीजिए। हा हा हा। तो चलिए अब समझते हैं आगे।
तो अब हम समझते हैं और ज़रा सा इसको और साइज बड़ी करते हैं। अब हम समझते हैं छोटी आंत यानी कह सकते हैं क्षुद्रांत्र। जी हाँ गाइस, छोटी आंत यानी बोलचाल की भाषा में छोटी अतरी, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि यह आहार नाल यानी भोजन नाल का एक महत्वपूर्ण अंग है और यह 7.5 मीटर लंबी अत्यधिक कुंडली क्या है, नली है। जी हाँ गाइस, हमारा जो आहार नाल भोजन का जो नली होता है उसमें यह हमारा 7.5 मीटर का क्या होता है, एक कुंडली की जैसा नली होता है। तो नली तो आप समझ रहे हैं ना, पाइप की तरह। और इसमें भोजन का क्या होता है, पाचन होता है। पाचन यानी भोजन का टूटना, ठीक है। तो गाइस हमारा जो छोटी आंत होता है ना उसमें भोजन टूटता है और इसके अथवा यहाँ पर देख सकते हैं अवशोषण होता है। अवशोषण कहने का मतलब आप समझ ही रहे हैं यार, भोजन में से पोषक तत्वों को खिंचाना, ठीक है। तो यह भी बात बहुत ही आसानी से आ गई होगी। तो चलिए अब आगे समझते हैं। और मैं हालांकि मैं फास्ट बोल रहा हूँ, ठीक है यार, मैं स्लो भी बोल रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देखिएगा। और इसके बाद आता है यार, आप देखिएगा आंत्ररस। अब यह आंत्ररस क्या होता है, तो आप देखिएगा तो छोटी आंत की ग्रंथियों से एक प्रकार का रस निकलता है, उसको ही हम कहते हैं आंत्ररस। आंत्ररस हम किस क्यों कह रहे हैं, क्योंकि यार आंतरे से निकल रहा है, यानी आंत्र यानी आंत से निकल रहा है, यानी आंत यानी कह सकते हैं, हैं क्षुद्रांत्र से निकल रहा है। तो गाइस क्षुद्रांत्र, क्षुद्रांत्र जो होता है हमारा, यह क्या होता है, छोटी आंत होता है, यानी आंत्र से निकल रहा है, यानी आंतरे से निकल रहा है, तो उसको क्या बोलेंगे हम, आंत्ररस, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको आप इजीली लिख सकते हैं और इसको मैं थोड़ा थोड़ा सा ब्रैकेट में कर दे रहा हूँ, आप लिख लीजिए। और इसके बाद आता है, आप देख सकते हैं मैंने यार लिख क्या रखा है, हम्म तो मैंने यहाँ पर लिख रखा है क्षुद्रांत्र यानी छोटी आंत के अंदर भीति पर या सतह पर उंगली के समान, आपका जो उंगली है ना उसके ही जैसा, ठीक है। तो उंगली के जैसा आपको क्या होता है ना, उभरी हुई हजारों संरचना, संरचना का मतलब आकार प्रकार आकृति दिखाई पड़ती है, जिसे हम कहते हैं दीर्घरोम अथवा रसांकुर। जी हाँ, इंग्लिश में बात करें तो विले। तो मैंने दीर्घरोम अथवा रसांकुर का वीडियो भी बना रखा है, तो आपको वैसे भी यहाँ पर मैं समझा रखा है कि हमारी जो छोटी, बस आपको इतना याद रखना है कि हमारी जो छोटी आंत है ना उसमें क्या होता है कि उंगली के जैसा आपको हजारों से हजारों क्या होते हैं, आपको आकृति दिखाई पड़ते हैं। जी हाँ, तो वही तो होता है आपको क्या, दीर्घरोम अथवा रसांकुर। इंग्लिश में बात करें तो विल्ली, ठीक है। और रसांकुर क्या करता है कि छोटी आंत के अवशोषण की सतह को क्या करता है, बढ़ाता है, समझे। तो यह अगर टाइट है तभी हमारा भोजन में से अवशोषण हो पाएगा। तो गाइस क्या यह भी बात बहुत ही आसानी से आई कि नहीं आई, चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो लिखा हुआ क्या है, ध्यान दीजिए, जी हाँ ध्यान दीजिए, लिखा हुआ यकृत। यकृत यानी इंग्लिश में बात करें लिवर, अगर और भी नाम से जाने तो जिगर, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने परिभाषा बहुत ही आसानी से यार लिख रखा है, आप देखिए। लिखा हुआ यकृत जो हमारा होता है ना, गहरे लाल भूरे रंग की क्या है, एक ग्रंथि है। अब यह बात आती है ग्रंथि क्या है, तो मैं आपको ग्रंथि आपको अलग से वीडियो बना कर दे दूंगा। हालांकि मैं आपको यहाँ पर शेयर कर दे रहा हूँ कि ग्रंथि जो होता है ना, वो आपको क्या होता है, रासायनिक पदार्थों का उत्सर्जन करता है, ठीक है। तो वही आपको ग्रंथि होता है। तो हमारा यकृत लाल एवं भूरे रंग की क्या है, ग्रंथि है, जो कि उदर, उदर यानी क्या होता है, पेट, तो पेट के ऊपरी भाग में दाहिनी ओर क्या है, अवस्थित है, यानी वहां पर है, ठीक है। और यह शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, कौन, तो यकृत। और यह पित्त रस को स्रावित करती है, और जो कि एक स्रावित यानी यह पित्त रस को क्या करती है, निकालती है, जो एक थैले में जाकर संग्रहित यानी जमा होता है। इसे हम क्या कहते हैं, पित्ताशय कहते हैं। जी गाइस, आपको पित्ताशय आया कि नहीं आया? पित्ताशय हम किसको कहेंगे यार, हमारा जो यकृत होता है, यकृत ऐसे वहाँ से आप पित्त रस वहाँ पर निकलती है, तो वह जाके जहाँ पर जमा होगा उसी को क्या बोलेंगे, पित्ताशय, यानी पिता है उसका, इसलिए उसको क्या बोलेंगे, पित्ताशय। किसका, तो आपको पित्त का है पिता, यानी वहाँ पर उसका खजाना है, ठीक है, तो पित्ताशय। तो पित्त रस वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। हमारा जो वसा होता है यह क्या होता है, तो यह आपको पोषक तत्व होता है, तो यह आपको पचाने में ना यह हमारा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो कौन, तो हमारा पित्ताशय, ठीक है, यानी पित्त रस, यानी पित्ताशय में क्या है, तो पित्त रस, ठीक है। तो यह भी बात बहुत ही आसानी से आ गई होगी। चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मैंने लिख रखा है अग्न्याशय। जी गाइस अग्न्याशय, तो अग्न्याशय यह क्या है, तो गाइस यहाँ पर आप देखेंगे तो लिखा हुआ है कि यह हल्के पीले रंग की क्या है, बड़ी ग्रंथि है। जी हाँ, अमाशय से क्या थी, यकृत से बड़ी नहीं है, पर यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो गाइस दूसरा नंबर पर यह है कि यह हल्के पीले रंग की ग्रंथि यानी बड़ी ग्रंथि है जो अमाशय के ठीक नीचे स्थित होता है। हमारा जो पेट होता है ना, उसके थोड़ा नीचे क्या होता है यार, स्थित होता है। और इससे स्रावित, इससे निकलने वाली जो हमारी क्या होती है, अग्नाशयिक रस होती है, जो भोजन में व्याप्त कार्बोहाइड्रेट एवं प्रोटीन पर कार्य क्रिया करती है, यानी कार्य करती है, तथा इसको इसके सरल रूप में परिवर्तित कर देती है। क्या, तो अग्न या साइक, अग्न यहाँ पर लिखा हुआ अग्न्याशयिक रस, यह क्या करती है कि हम जो भोजन खाते हैं उसको यह सरल रूप में क्या कर देती है, परिवर्तित, यानी परिवर्तित यहाँ पर लिखा हुआ है, यानी बदल देना, यानी हार्ड है तो उसको सरल में बदल देना, यह हमारा काम करती है। और वह कहाँ पर स्थित होता है, तो आप यार इजीली लिख यहाँ पर पढ़ कर देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें को। और हाँ, अगर बैकग्राउंड से अगर अगर इजिर बिजिर अगर आवाज़ आपको आती है तो यार वीडियो के नीचे लिखना ज़रूर, ठीक है। तो और इसके बाद आता है हमारा बड़ी आंत। जी हाँ गाइस, आता है बड़ी आंत, जिसको हम कहते हैं बृहदांत्र। जी हाँ, कहते हैं बृहदांत्र। अब आखिर यह होता क्या, तो बृहदांत्र यानी आप समझ सकते हैं, बृहदांत्र यानी बड़ी आंत, यानी कह सकते हैं बड़ी आंतरी, ठीक है।
तो गाइस यहाँ पर मैंने परिभाषा को ही लिख रखा है, आप बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि छोटी आंत के बाद वाली नली को हम क्या बोलेंगे? जी हाँ गाइस बोलेंगे बड़ी आंत। जी हाँ हमने छोटी आंत तो समझ लिया, तो छोटी आंत के बाद एक जो नली आएगी उसको ही हम क्या बोलेंगे? ए हे हे बड़ी आंत बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर बड़ी आंत लिखा गई है, यहाँ पर आंत होगा, ठीक है। तो इसमें कुछ भी दिक्कत लगता है तो यार ज़रूर बताना। और इसकी जो लंबाई होती है ना 1.5 मीटर की होती है, और अर्थात यह छोटी होती है, यह छोटी आंत है लेकिन चौड़ी है, और लेकिन यह क्या है, छोटी है। यहाँ पर मैंने डबल डबल यहाँ पर टाइप कर दिया है, ठीक है। और इसके बाद अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि इसका जो मुख्य कार्य है ना, जल का अवशोषण करना। जी गाइस जल का अवशोषण करना। और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं अपशिष्ट पदार्थों का मलाशय में भेजना। हमारा जो बड़ी आंत होता है ना, यह क्या करता है कि बृहदांत्र यानी बड़ी आंत में जो हमारा जो बृहदांत्र होता है बड़ी आंत, यह क्या करता है कि यार यह भोजन में से जो कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन जो होता है वह अवशोषण नहीं करता है। जल में यहाँ पर यहाँ पर जो भोजन में मिले होते हैं जल, उसको यह अवशोषण करता है, यानी वह खींचता है, ठीक है। और खींच कर क्या करता है, मलाशय में भेज देता है। मलाशय क्या है, तो जहाँ पर मल जमा होता है उसको हम बोलेंगे मलाशय, ठीक है। तो मलाशय में मल जमा होता है तो वहाँ पर यह हमारा जो बड़ी आंत होता है वहाँ पर भेज देता है, ठीक है। और क्या करते हैं, यहाँ पर मैंने लिख भी रखा है नीचे कि समय समय पर यह मल गुदा द्वारा, गुदा क्या होता है तो बाहर निकालने की एक नली होती है, पाइप होती है, और निकाल दिया जाता है। और इस क्रिया को ही हम क्या कहते हैं, उत्सर्जन कहते हैं। तो मैंने आपको उत्सर्जन समझाया भी था कि गंदे पदार्थ को बाहर निकालना गाइस कहलाता है आपको उत्सर्जन। इजीली आपको समझ आ गई होगी, ठीक है। तो उत्सर्जन आपको समझ आई कि नहीं आई, ठीक है। तो गाइस उत्सर्जन आपको समझना यह है कि हम जब भोजन कर रहे हैं तो यार गंदे पदार्थ तो होंगे ही नहीं होंगे, तो वही आपको निकालना, ये गाइस क्या कहलाएगा, उत्सर्जन, चाहे आप कुछ भी चीज़ से निकालते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें और क्या है बातें। तो वहाँ तक मैंने देख लिया था हमारे और हमारे शरीर की घटनाएं थी। अब चलिए समझते हैं जो हमारे जानवर होते हैं उनसे कुछ रिलेटेड बातें। तो यहाँ पर बात आती है जुगाली। अब जुगाली क्या है, तो यहाँ पर आप परिभाषा देख कर आप ही खुद समझ आएंगे कि लिखा हुआ है कि गाय द्वारा लगातार भोजन चबाए जाने की क्रिया को ही हम कहते हैं जुगाली। जी हाँ, समझ आई। लिखा हुआ है जुगाली यानी गाय द्वारा लगातार भोजन चबाए जाने के ही कार्य को क्या बोलेंगे, यानी क्रिया को क्या बोलेंगे, क्रिया का मतलब कार्य, तो चबाए जाने की क्रिया को क्या बोलेंगे, जुगाली बोलेंगे, ठीक है। वीडियो पसंद आती है तो यार लाइक कर देना, अगर आप मुझे कुछ देना चाहते हो तो यार यार एक प्यारा सा सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। सुनाई पड़ी, प्यारा सा यार सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आगे मैंने लिख क्या रखा है, तो यह भी जुगाली आपको समझ आ गई होगी। जो गाय होते हुए लगातार भोजन चबाते हैं, तो लगातार भोजन चबाते हैं तो वही चबाने की ही क्रिया को हम क्या बोलेंगे, जुगाली, ठीक है। तो यहाँ पर हमने आगे लिख रखा है, ओहो डबल डबल यहाँ पर लिखा रही है ना, तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि घास खाने वाले जीवों का जो अमाशय होता है ना, वो विशेष प्रकार का होता है, यानी अलग खास प्रकार का, अलग प्रकार का होता है, जो चार कक्षाओं में विभाजित होता है, जो चार कक्षाओं में बटा होता है। हमारा जो गाय का जो पेट होता है ना यार, वो चार कक्षाओं में विभाजित होता है। तो यार वह चार कक्षाओं में विभाजित होता है तो उसका जो नाम भी तो होगा ना, तो आगे मैं अभी नाम बताऊंगा, तो घबराओ मत यार, सही जगह पर आए हो, ठीक है। तो यहाँ पर आगे लिखा हुआ है कि यार वास्तव में गाय पहले घास को क्या करती है, जल्दी जल्दी यहाँ पर देख सकते हैं निगल कर आमाशय के एक भाग में जमा कर लेते हैं। तो आमाशय का वह भाग क्या कहलाता है, रूमेन अथवा प्रथम आमाशय कहलाता है। यानी प्रथम आमाशय क्यों बोले, क्योंकि नाम बहुत सारे हैं तो आपको समझ नहीं आएगी। तो यहाँ पर प्रथम आमाशय क्यों बोले, क्यों बोले, क्योंकि यहाँ पर आपको भोजन जमा हो रहा है। तो आपको बस इतना याद रखना है कि प्रथम आमाशय किसको कहेंगे, तो गाय जब जल्दी जल्दी, गाय या कोई भी जानवर जल्दी जल्दी भोजन चबाता है और जहाँ पर वह जमा करता है तो वही तो आपका उसका कहलाता है क्या, प्रथम आमाशय, ठीक है। तो यह भी बात बहुत ही आसानी से आपको ना यार आ गई होगी। तो चलिए अब समझते हैं आगे की बातें, video लंबी हो गई है। और इसके बाद जो अगला टॉपिक आता है ना, वो आता है रूमिनेंट। क्या है रूमिनेंट? जी हाँ गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं परिभाषा बहुत ही आसान है, समझना बहुत आसान है, आप देख सकते हैं। तो लिखा हुआ है कि शाकाहारी भोजन करने वाले सारे जीव जैसे गाय, भैंस, बकरी, भेड़ इत्यादि, ये सब क्या है, रूमिनेंट हैं। यानी जो शाकाहारी भोजन खाते हैं जैसे साग सब्जी, फल, ये सब जो खाते हैं वही है आपको क्या, रूमिनेंट। जी हाँ गाइस, रूमिनेंट, ठीक है। तो यह भी बात तो बहुत ही आसानी से आ गई होगी, समझे। तो चलिए, तो यहाँ पर हमारा जो लास्ट और अंतिम टॉपिक है वह है बहुत ही आसान है कि घास घास खाने वाले जीवों का जो आमाशय होता है वह विशेष प्रकार का होता है, ठीक है। विशेष प्रकार का होता है तो उसमें जो चार कक्षाओं में विभाजित हो जाता है। तो पहला का नाम प्रथम आमाशय और दूसरा का नाम है रेटिकुलम और इसके बाद तीसरा का नाम है ओबे, सॉरी ओबे नहीं, ओमेसन और इसके बाद है एबोमेसन। तो ये सब थी आज की छोटी मोटी जानकारियाँ और आपका हुआ chapter समाप्त। अगर यह जो मैं पढ़ाया हूँ, अगर इससे आपको सवाल नहीं बनता है तो video के नीचे यार एक प्यारा सा कमेंट कर देना, मैं आपको उस सवाल का जवाब दे दूंगा, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर मेरा chapter समाप्त होता है। अगर आप मुझे कुछ देना चाहते हो तो यार एक प्यारा सा सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। तो मिलता है आपका भाई एक और नए video के साथ। गाइज मेरा नाम है पप्पू और आप सभी का स्वागत है हमारा प्लेटफॉर्म science mahal पर। तो चलिए video आज का समाप्त होता है। अगर आप सपोर्ट करेंगे ना यार तो मैं बहुत आगे पर जा सकता हूँ, बस आपके ऊपर है कि आप इसको करना क्या चाहते हैं, ठीक है। तो अगर आप पिछली लेक्चर को नहीं लेक्चर को नहीं देखे हैं तो देख लेना यार, सिर्फ आपके ही लिए मैं कह रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए आज का video यहीं पर समाप्त होता है। Bye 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 bye.